हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं Tendency का अर्थ क्या होता है और सेंटेंस में उसे यूज कैसे करते हैं। So let's start the video. Tendency का अर्थ होता है प्रवृत्ति, रुझान, झुकाव। तो चलिए इसको सेंटेंस में और भी अच्छी तरह से समझ लेते हैं। Example, there is a marked tendency towards a succulent habit. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है रसीली आदत की और एक उल्लेखनीय प्रवृत्ति है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। There seems to be a constant tendency to increase the requirements. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है आवश्यकताओं को बढ़ाने की निरंतर प्रवृत्ति प्रतीत होती है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। Hence such imperatives have a tendency to dwindle into objectives. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है इसीलिए इस तरह की अनिवार्यताओं में ऑब्जेक्टिव्स में घटने की प्रवृत्ति होती है। तो चलिए आखिरी एग्जाम्पल जान लेते हैं। Against this tendency the Nazi right order and tradition was a protest. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है इस प्रवृत्ति के खिलाफ नाजीवादी आदेश और परंपरा एक विरोध था। आई होप फ्रेंड्स आपको आज का ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching.